तो ड्राइव क्या है, जैसे आप अपने विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पे फाइल एक्सप्लोरर का एक यूज़ करते हैं अपने फोल्डर को, अपने फाइल को स्टोर करने के लिए, सेम उसी वे तरह से Google Drive भी क्या है, एक CloudStorage आपका फाइल मैनेजर है, जिसमें कि आप फोल्डर क्रिएट करते हो, अपना फाइल सेव करते हो, जो भी चीज़ें आप शेयर कर सकते हो अपने टीम के साथ, अपने ग्लोबली आप इसको शेयर कर सकते हो ईजिली यूजिंग your link, और लिंक को कंट्रोल वगैरह भी कर सकते हो। तो चलिए मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये जो Google Drive है इन 2012 में इंट्रोड्यूस हुआ था और ये एक तरह का CloudStorage सर्विस है जो कि गूगल के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है। इसमें आप अपने डॉक्यूमेंट, फोटोज़, वीडियोज़ और भी मैनी मोर थिंग्स जो आपका चीज़ें होती हैं, फ़ोटोज़, वीडियोज़ के अलावा आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह, क्रेडेंशियल्स जो भी हैं, आप उनको ईजिली सेव कर सकते हो, जो कि आपका टोटली हाईली सिक्योर्ड रहता है। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अदर GoogleWorkspace में जो भी अदर आपके सॉफ्टवेयर्स हैं उनसे collaborate करके यहाँ से आप चीज़ों को शेयर और ये वर्क कर सकते हो उस पर। नहीं, Google Drive जो है इसमें बहुत सारे आपको ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो कि परमिशंस अलाउ करते हैं। जैसे आप मान लो कोई लिंक शेयर कर दिए किसी को, अब आप चाहते हैं उसका एक्सेस रिमूव करने के लिए, तो आप इजीली Google Drive के द्वारा थ्रू कर सकते हो ये चीज़, सारी चीज़ें। तो चलिए मैं आपको Google Drive को एक्सेस करके भी दिखा देता हूँ कि कैसे हम उसको Google Drive को एक्सेस करेंगे, ठीक है। नाउ तो मैंने आपको अभी पिछले वीडियो में ही बताया कि किसी भी GoogleWorkspace को एक्सेस करने के लिए आपको सिंपली क्या करना होगा, गूगल क्रोम को ओपन करना होगा, उस सॉफ्ट उस अपने प्रोफाइल को ओपन करना होगा। तो मैं अपने विंडोज़ बटन प्रेस किया, यहाँ पे सर्च किया गूगल क्रोम, और मैं गूगल क्रोम करने के बाद यहाँ पे अपना जो मेरा वर्क का है मैं अपना वो ओपन कर लेता हूँ। Then access करने के लिए मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आगे करके गूगल ऐप्स के ऊपर ड्राइव पे सिलेक्ट कर लूँगा। तो मैं यहाँ पे देखूँगा यहाँ पे ड्राइव है मेरा, तो मैंने ड्राइव को सिलेक्ट कर लिया और ड्राइव हमारा हो गया ओपन। जैसे ही ड्राइव आपका ओपन होता है, ये आपकी इस तरह से जब आपको GoogleWorkspace रहता है उनकी ये इस तरह से इंटरफेस दिखती है। यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें होती हैं मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे होता है कि जैसे सर्च बॉक्स, तो सर्च बॉक्स में आपका कोई फाइल फोल्डर है, आप उनको सर्च करना चाहते हो। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च करूँगा तो जित अगर मेरा जो जिस नाम से फाइल होगा वो सीट का हो, डॉक का हो, आपका Slides का हो, वो कोई भी फाइल हो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे मैं अभी सर्च करूँ यहाँ पे, तो अगर इसे नेम से होगा तो आ जाएगा, अगर नहीं है तो नहीं आएगा। जैसे मैं अगर सर्च करूँ कोई प्रेजेंटेशन का, मेरा फाइल का नेम मुझे याद नहीं आ रहा है, मैं अभी देख लेता हूँ यहाँ पे। आपको जैसे फाइल का नेम यहाँ पे बैनर दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे बैनर यहाँ पे भी है, यहाँ पे एक्सेल में भी कोई फाइल के नाम से बैनर है, कोई फोल्डर भी है, तो सारी के सारी चीज़ यहाँ पे लिस्ट आउट होने लगती हैं। आप सर्च बॉक्स में अगर वो टाइप करते हैं तो आप एडवांस सर्च भी कर सकते हो। यहाँ पे जा करके एडवांस सर्च में आप डाल सकते हो कि किस टाइप की आप फोल्डर वगैरह सर्च करना चाहते हो, यहाँ से सेलेक्ट कर लो। आप ऑनर हो, यानी कि किसी किसी ने शेयर किया उसका केवल आप चाहते हो सर्च करना, तो वो यहाँ पे आकर के टाइप कर दो कि स्पेसिफिक पर्सन, किसी का ईमेल आईडी वगैरह भी डाल के ऑन बाय मी, आप केवल अपना सर्च करना चाहते हैं, नॉट ऑन बाय मी, यानी कि किसी और शेयर किया है उसका आप देख सकना चाहते हो, ये सारे सर्च करके यहाँ पे कि हैज़ द वर्ड, कुछ वर्ड उसमें पार्टिकुलर सर्च करना चाहते हो वो डाल दो यहाँ पे, और यहाँ पे लोकेशन कहाँ पे है कि आप हमारे ड्राइव में है, शेयर्ड विद मी में, ठीक है। इस तरह से आप करके यहाँ पे सर्च करोगे तो वो रिजल्ट आपको बेस्ट वे में मिल जाएगा। तो एडवांस सर्च भी और सिंपल सर्च भी आप दोनों तरीके से यहाँ पे कर सकते हैं। मेनली आता है जैसे कि आपको इसमें कि आप फोल्डर कैसे क्रिएट करेंगे, ठीक है। फोल्डर क्रिएट करने का इन द सेंस कि आप जिस तरह से आप मल्टीपल फोल्डर क्रिएट करके अपना फाइल फाइल को ऑर्गेनाइज वगैरह सारा चीज़ें कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फाइल न्यू बटन पे क्लिक करेंगे, फाइल न्यू पे, और यहाँ पे न्यू फोल्डर दिख रहा है, तो मैं न्यू फोल्डर पे क्लिक करूँगा। आपसे ये नेम पूछेगा, तो नेम में आप डाल सकते हैं यहाँ पे जो भी आपका नेम हो, जैसे मैं अभी डाल देता हूँ training demo, training demo folder, ठीक है, मैंने इंटर कर दिया और ये हो गया हमारा फोल्डर क्रिएट। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में यहाँ पे ये अरेंज होते हैं ऑटोमेटिक ए बी सी डी ऐसे। तो मैं यहाँ पे देखूंगा कि ट्रेनिंग डेमो फोल्डर यहाँ पे है, मैं इसको डबल क्लिक करूंगा, सेम एज इट इज़ जैसे आप फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं फोल्डर डबल क्लिक करके, यहाँ पे भी फोल्डर को डबल क्लिक करके ही ओपन करते हैं। यहाँ पे दे रहा है कि ड्रैग फाइल्स और हियर, जो भी फोल्डर में आपको फाइल्स वगैरह क्रिएट करने हैं, अपलोड करने हैं, वो यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। जैसे अब अपलोड कैसे करेंगे, तो फाइल पे ही जाएंगे, यहाँ पे फाइल अपलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी हमें कोई फाइल वगैरह इंटर करना है या अपलोड करना है, जैसे मैंने अभी आपको पिछले वीडियो में डाउनलोड करके वॉलपेपर दिखाया, तो मैं उसी वॉलपेपर को अपलोड करता हूँ और ओपन करूँगा, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये ऑटोमेटिक यहाँ पे अपलोड हो रहा है और यहाँ पे आ गया। अब जैसे ही आ गया यहाँ पे, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसका पूरा का पूरा नेम अपने अकॉर्डिंग रखूँ, यानी रीनेम करूँ, वो भी यहाँ पे कर सकते हैं वो चीज़। अब यहाँ पे कुछ यहाँ मैं आपको दिखा पाऊँगा कि जैसे ऑनर दिखा रहा है मी, यानी कि ये जो फाइल है ओरिजिनल है, मेरे द्वारा क्रिएट किया हुआ फाइल है, ठीक है। तो मैं रीनेम करने के लिए क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे रीनेम करेंगे, और रीनेम करने के बाद यहाँ पे आप डाल दीजिए अपना इसका रीनेम डाल दीजिए, वॉलपेपर 4K और मैं इंटर कर दिया। तो यहाँ पे ये इस तरह से आप अपना इसका फाइल का रीनेम भी कर सकते हैं। और यहाँ पे जब थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, रीनेम भी कर सकते हैं, राइट क्लिक करके भी रीनेम कर सकते हैं और यहाँ से भी रीनेम कर सकते हैं। मेक अ कॉपी इसका कर सकते हैं। जैसे मेक अ कॉपी करेंगे तो इसकी कॉपी एक क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कॉपी ऑफ वॉलपेपर 4K आ गया, कॉपी क्रिएट हो गया। मैं इसको अब डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे मूव टू ट्रैश कर दूंगा और ये मूव टू ट्रैश में चला जाएगा। मैं अगर चाहता हूँ इसको कि यहाँ से शेयर करना किसी को, तो यहाँ पे तीन बटन, तीन चीज़ें मिलती हैं शेयर में, शेयर, कॉपी लिंक और अप्रूवल्स। अप्रूवल्स में क्या होता है, कोई थर्ड पर्सन है जिसके अप्रूवल आप लेना चाहते हो कि आप वो जब तक अप्रूव नहीं करेंगे तब तक आप उस फाइल को डिलीट नहीं कर सकते, शेयर नहीं कर सकते। तो आप अप्रूवल भी किसी को असाइन कर सकते हो और अप्रूवल में आप जा करके जिससे अप्रूवल लेना है मेक अ रिक्वेस्ट पे क्लिक करके आप उनका यहाँ पे अप्रूव ऐड अप्रूवर्स, तो यहाँ पे उनका नेम डाल दो। जैसे मैं मोहित को अप्रूवल के लिए करना चाहता हूँ तो मैं मोहित कडाल को please approve, approve this to delete, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। अगर मैं मोहित के नहीं डाल करके मैं ए, ए, दूसरे का भी डाल सकता हूँ, तो मैंने अभी यहाँ पे लिख दिया कि please approve this to delete. Delete करने के लिए यहाँ पे मैंने इनसे अप्रूवल लेना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सेंड रिक्वेस्ट करूँगा तो ये मोहित के पास चला जाएगा, ठीक है। और ये यहाँ पे दे रहा है कि कमेंट और केवल एडिटर, तो ये अगर मैं यहाँ पे जो भी चीज़ें करूँगा सेंड कर दूंगा तो ये मोहित के पास चला जाएगा। तो मैं अभी के लिए कैंसिल कर देता हूँ, अभी मैं सेंड नहीं करता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप अप्रूवल भी ले सकते हैं। और यहाँ पे आते हैं शेयर पे, तो कॉपी लिंक करेंगे तो ये लिंक कॉपी हो गया और आप किसी को इजीली अपने GoogleWorkspace में जा कर के चैट में, मैं जीमेल ओपन करके यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको कि आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं इसको ईजिली। जैसे मैं अभी यहाँ पे जाऊँ अपने वर्क स्पेस में और my space, आपको अगर किसी भी वर्क स्पेस में किसी को भी शेयर करना है तो आप सिंपली इसको व्हाट्सएप पे भी आप इसको शेयर कर सकते हैं। जो भी आपका ऑफिशियल कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन का वे है वहाँ पे आप जाकर के शेयर कर देंगे। तो इस तरह से मैं अभी यहाँ पे शेयर कर दिया जो ड्राइव का मेरा वॉलपेपर का लिंक था, तो इस तरह से हमने शेयर कर दिया। अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे शेयर पे जाएंगे तो एक शेयर का ये ऑप्शन मिल रहा है, तो शेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो ऑप्शंस आपको रिस्ट्रिक्शंस मिलते हैं, सेटिंग्स मिलते हैं, इस सेटिंग में जाकर के यहाँ पे दो चीज़ें हैं। एक है कि जब आप किसी को अभी आप देखेंगे यहाँ पे, मैं अगर बाहर दिखाऊँ वहाँ पे आपको यहाँ पे दे रहा है कि जनरल एक्सेस क्या है, इफ़ जो भी विद इन ऑर्गेनाइजेशंस आपके जितने भी टीम मेंबर्स हैं उनको डिफ़ॉल्ट व्यू का एक्सेस जाता है, तो आप यहाँ से ये भी कर सकते हो कि अगर जिनके पास भी व्यू का एक्सेस है वो केवल और केवल क्या कर सकते हैं, इस फोटोज़ को, इस चीज़ों को देख तो सकते हैं, लेकिन वो कमेंट और डाउनलोड और उसको प्रिंट नहीं कर सकते हैं। यानी कि जो आपकी कंटेंट है वो कॉपीराइट इशू से आप उसको बचा सकते हैं।
ठीक है, इस तरह से। तो अगर मैं यहाँ पे एडिटर का दे देता हूँ एक्सेस तो वो एडिट भी कर सकते हैं, यानी फाइल को डिलीट वगैरह भी कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से। तो अगर एडिटर का देंगे और मैं कॉपी लिंक कर लूँगा तो अब ये जो होगा एडिट का लिंक चला जाएगा। ठीक है, इस तरह से। नाउ मैं अभी बता दूं आपको, और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं अभी को बताने वाला हूं अभी। जैसे ऑर्गेनाइज में है तो ऑर्गेनाइज में क्या होता है कि मान लीजिए इस आपने चाह रहे हैं कि ये जो फोल्डर है, ये जो फाइल है कहीं और है, या फिर मैं अगर कोई एक और फोल्डर यहाँ पे बाहर आता हूँ पहले माई ड्राइव्स में, मैं ड्राइव्स में आकर के किसी भी फोल्डर में आ जाता हूँ, जैसे सपोज that, या फिर मैं उसी फोल्डर में आता हूँ, एक सेकेंड, ट्रेनिंग डेमो फोल्डर था, मैं इसमें इसी फाइल को डुप्लीकेट करता हूँ और मैं इसको मेक का कॉपी कर देता हूँ। यहाँ पे इसका कॉपी क्रिएट हो गया। मैं चाहता हूँ कि जो कॉपी क्रिएट हुआ है ये कहीं दूसरे फाइल में, दूसरे फोल्डर में जाए, तो मैं इस पर राइट क्लिक थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा या फिर राइट क्लिक की भी कर सकता हूँ, तो सेम ऑप्शन ओपन होगा और मैं ऑर्गेनाइज में जाऊँगा और यहाँ पे मूव कर दूँगा। जैसे ही मैं मूव पे क्लिक करूँगा हमारे पास ये इस तरह से आ जाएगा। आप मूव कहाँ करना चाहते हो, किस फोल्डर में करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पे ऑल लोकेशन पे क्लिक करूँगा तो मैं ऑल लोकेशन पे आ गया। माई ड्राइव के, मैं माई ड्राइव के अंदर जाऊँगा और माई ड्राइव में जाने के बाद मैं जाता हूँ कि किसी आ, फोल्डर के अंदर मैं जाना चाहता हूँ। जैसे मैं आ, किसी भी इसमें जाना चाहता हूँ और मैं मूव करना चाहता हूँ, इधर मूव कर दूंगा और मूव कर दूंगा। तो ये जो हमारा चीज़ है सेम एज it is, जैसे आप फाइल एक्सप्लोरर में चीज़ों को मूव कॉपी पेस्ट करते हैं, सेम उसी तरह यहाँ पे भी फाइल और फोल्डर्स को आप मूव कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है, आपको I hope ये चीज़ समझ में आया होगी। और ऑर्गेनाइज में आप जाएंगे, add a shortcut, add to a star और ऐड टू वर्क स्पेस, आप ये भी create a new work space और उस वर्क स्पेस में आप इसको सिंपली शेयर कर सकते हैं। जैसे मैं ऐड वर्क स्पेस में इसको क्लिक करूँ, यहाँ पे क्रिएट न्यू वर्क स्पेस दे रहा है, मेरे पास स्पेस वर्क स्पेस नहीं है, क्रिएट किया हूँ मैं, इस वजह से ये नहीं जा रहा है। तो अगर मैं क्रिएट कर देता हूँ तो वो उसमें डायरेक्टली मैं उसमें शेयर कर सकता हूँ। अभी यहाँ पे तीन चीज़ें भी आपको दिख रही होंगी, priority, activity and work space. तो वर्क स्पेस मेरे पास अभी कोई नहीं है वर्क स्पेस है, ठीक है। अब मेरा प्रायोरिटी, अगर मैंने किस कोई जैसे कोई फाइल फोल्डर है, मैं उस पर प्रायोरिटी सेट करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं भी उसको से यहाँ पे शेयर सेट कर सकता हूँ। यहाँ पे जा कर के ऑर्गेनाइज, ऐड टू स्टार, ठीक है, ऐड टू स्टार में क्लिक कर देता हूँ इसको, तो ये स्टार में यहाँ पे दिख जाएगा आपको, स्टार स्टार्ट में यहाँ पे जो मैंने स्टार्ट किया होगा, यहाँ पे देखिए अभी जो था वो चीज़ें यहाँ पे दिख गई। तो इस तरह से हम अपने क्या कर सकते हैं, अपने फाइल फोल्डर को ऑर्गेनाइज, डिलीट, सारी चीज़ें शेयर, सब चीज़ बता दिया मैंने। जो आप डिलीट करेंगे वो आपको डायरेक्टली यहाँ पर आकर के शो होता है, वो डायरेक्ट डिलीट नहीं होता। यहाँ से जो फाइल वगैरह फोल्डर डिलीट कर देंगे वो परमानेंटली यहाँ पे डिलीट होता है। यहाँ पे थर्टी डेज़ के बाद वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है। जो भी स्पैम फोल्डर्स वगैरह जो भी फाइल्स हैं वो स्पैम में शो करेंगे आपके। रिसेंट में जो अभी आपका दिखे, जो अभी आप अपने अभी किया वो सारी चीज़ें रिसेंट में दिखेगी। ये शेयर्ड विथ वी मी जो है ऑप्शन है, ये वो ऑप्शन है जहाँ पे आपके जो टीम्स हैं उनके द्वारा जो भी आपको चीज़ें शेयर की गई होंगी, आपके आपको शेयर किया गया होगा, वो सारे के सारे चीज़ें इस सेक्शन में दिखेगा शेयर्ड विद मी में। और शेयर ड्राइव्स, शेयर ड्राइव्स जो होता है कि आपके साथ या फिर कोई ड्राइव जो है आप अपना क्रिएट करके GoogleWorkspace में, ये आपके पर्सनल ड्राइव पे नहीं मिलेगा ये ऑप्शन शेयर ड्राइव्स। तो आप एक ड्राइव क्रिएट करके दूसरे क्लाइंट से उनको शेयर कर सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। यहाँ पे कोई ऑप्शंस है, मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ माई ड्राइव, और यहाँ पे न्यू पे आकर के आप यहाँ पे देखेंगे गूगल Docs सीट, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं क्रिएट करने के लिए। तो मैं ये सारे चीज़ें भी अभी बताऊंगा अभी नेक्स्ट वीडियोस में कि ये सब चीज़ें कैसे हम क्रिएट करते हैं, ठीक है। अभी हमारा मेनली जो वर्क था Google Drive का था कि हम कैसे फोल्डर वगैरह फाइल्स को क्रिएट करते हैं, कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं, वो सारी चीज़ें। एक यहाँ पे देखेंगे कि लास्ट मॉडिफाइड है, जैसे शॉर्ट फिल्टर करते हैं आप यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, तीन ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, last modified by me, last open by me. तो इस तरह से भी आप सॉर्ट कर सकते हैं कि वैसा यहाँ पे लास्ट ओपन बाय मी, तो लास्ट मॉडिफाइड आपका डिफ़ॉल्ट रहता है, ऑन बाय मी, ठीक है। इस तरह से अगर शेयर्ड विथ में जाएंगे तो शेयर्ड विथ में भी आपका, शेयर्ड विद मी में भी आपको वैसे ही ऑप्शन मिलता है कि शेयर्ड बाय समवन और डेट, आप यहाँ particular date, last modified by, last modify, ये सब आप सर्च कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, शेयर डेट। तो आई होप आपको ये पूरा Google Drive आपको समझ में आया होगा। अगर इफ़ कहीं भी किसी भी पॉइंट पे आपको अंडरस्टैंडिंग ना हो, आप समझ नहीं पाए हो, कोई क्वेरीज हो आपको, तो आप सीधे जा कर के कमेंट बॉक्स में या क्यू एन ए सेक्शंस में आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। विद इन ट्वेंटी फोर आवर आपको मैं रिप्लाई दे दूंगा।